हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? आपके सामने एक बार फिर से मैं हाजिर हूं, आपका Rajendra Kamat. और आज मैं आप लोगों के लिए लाया हूं quadratic equation. आज बच्चों मैं आप लोगों को quadratic equation किसे कहते हैं और quadratic equation को सॉल्व करने के कौन-कौन से तरीके हैं, इन सारी चीज़ों को डिटेल में बताऊंगा। और आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। चलिए आपका समय ज़्यादा ना लेते हुए आज का वीडियो मैं स्टार्ट करना चाहूँगा। तो आज का जो वीडियो है वो है हमारा quadratic equation के ऊपर। तो quadratic equation को समझने के लिए सबसे पहले तो हमें ये समझना होगा कि एक्चुअली में जो quadratic equation है उसका एक जनरल फॉर्म क्या है, यानी हम quadratic equation कहते किसको हैं। और जब ये पता चलेगा quadratic equation है क्या, तो फिर इसके बारे में हम लोग डिटेल से बातें कर सकेंगे। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि quadratic equation किसे कहते हैं। तो प्यारे बच्चों, अगर हम quadratic equation की बात करें तो इसका तो जनरल फॉर्म होता है वो होता है a x square plus b x plus c equals to zero. ठीक है प्यारे बच्चों, आप एक चीज़ ध्यान देना कि ये जो quadratic equation है इसे हम हिंदी में कहते हैं द्विघात समीकरण। द्विघात समीकरण। तो ये द्विघात का मतलब क्या होता है? घात हम लोग कहते हैं पावर को, घात कहते हैं पावर को, और द्वि का मतलब होता है टू, अर्थात वैसा पॉलिनोमियल जिसका डिग्री टू हो, तो जनरली हम उस पॉलिनोमियल को क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के नाम से जानते हैं। ठीक है बच्चों, यानी कोई भी इक्वेशन हमारे सामने अगर a x square plus b x plus c equals to zero के रूप में हो तो हमें समझ जाना चाहिए कि ये जो इक्वेशन है ये एक्चुअली में quadratic equation है। ठीक है प्यारे बच्चों, तो quadratic equation जब भी हमें दिया रहता है तो उसको सॉल्व करना है तो इसके बारे में पहले हमको कुछ बातें जान लेनी चाहिए, तभी फिर हम उस सॉल्यूशन को ठीक से कर सकेंगे। तो जैसा कि मैंने अभी बताया कि जो quadratic equation है इसका जनरल फॉर्म होता है a x square plus b x plus c.
P x plus c equals to zero. प्यारे बच्चों, आप हमेशा ये ध्यान देना कि quadratic equation को हम जब भी सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर x का जो वैल्यू आएगा ये हमेशा दो वैल्यू आएगा इसका, अर्थात ये जो वैल्यूज़ आते हैं x के, इनको हम इसका जीरोस, जीरोस या फिर रूट्स कहते हैं, रूट्स। ठीक है बच्चों, या तो उसको हम इसका जीरो कहेंगे या फिर रूट्स कहेंगे, और जनरली हम इसे अल्फ़ा और बीटा से रिप्रेजेंट करते हैं, यानी अल्फ़ा और बीटा जो है वो quadratic equation के रूट्स या सॉल्यूशन या जीरोस कहलाते हैं। ध्यान देने वाली बात यह है कि कभी भी quadratic equation को अगर हम सॉल्व करेंगे तो हमेशा इसके दो वैल्यूज़ आएंगे। अब ये जो वैल्यूज़ हैं प्यारे बच्चों, वो डिपेंड करता है कि इसके रूट्स कैसे होंगे। तो इसको जानने के लिए कि इसका रूट्स कैसा होगा, हमें यहाँ पे कुछ बातों को समझना होगा। पहले आप इसको समझ लें, इसके बाद मैं इसके बारे में आपको और डिटेल में बताता हूँ। प्यारे बच्चों, अगर हमको सबसे पहले ये पता करना है कि quadratic equation का जो सॉल्यूशन यानी जीरोज़ या रूट हम फाइंड आउट करने जा रहे हैं उसका नेचर कैसा होगा, तो उसको जानने के लिए हमें इसका पहले डिस्क्रिमिनांट निकालना होगा। डिस्क्रिमिनांट, डिस्क्रिमिनांट हिंदी में इसको बच्चों विविधकर कहते हैं। जनरली हम इसको डी से रिप्रेजेंट करते हैं और डी निकालने के लिए हमारे पास जो फार्मूला है वो है b square minus four a c. ठीक है बच्चों, यानी हम सबसे पहले इस फार्मूला पर जो भी हमारे पास वेरिएबल है, कांस्टेंट है, उसको बैठाकर हम डी फाइंड आउट कर लेते हैं और तब हम ये आसानी से कह सकते हैं कि ये जो quadratic equation हमें दिया गया है इसका रूट कैसा होगा। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो तीन बातों को हमें ध्यान देना होगा। सबसे पहली बात जो है प्यारे बच्चों वो ये है कि अगर d ग्रेटर देन जीरो हो तो इसका जो रूट्स होगा प्यारे बच्चों वो रियल रूट्स होंगे, रियल रूट्स, बट ये रूट्स अनइक्वल होंगे, यानी दो डिफरेंट रूट्स हमें यहाँ पर मिलेंगे। यानी जो x का वैल्यू हम फाइंड करेंगे ये दो अलग अलग वैल्यूज आएंगे। ये फर्स्ट कंडीशन है, याद रखना है। d ग्रेटर देन जीरो हो तो रियल रूट्स मिलेंगे, बट दोनों का वैल्यू सेम नहीं होगा, अलग अलग होगा। ठीक है, अब जो सेकंड कंडीशन है बच्चों वो है if d equals to zero, तो इस केस में जो रूट्स होंगे वो रियल होंगे, रियल रूट्स होंगे, बट इस बार दोनों रूट इक्वल होंगे, यानी हम जो सॉल्यूशन फाइंड करेंगे यहाँ पर ये दोनों सॉल्यूशन इक्वल आएगा, दोनों वैल्यू सेम आएंगे। ठीक है बच्चों, अब जो तीसरा है वो है if d is less than zero, यानी डी का वैल्यू नेगेटिव आ जाता है, तो नेगेटिव आने का मतलब वो जीरो से छोटा होगा। तो अगर ये जीरो से छोटा है तो इस केस में no real roots exist, no real roots exist, यानी प्यारे बच्चों इस केस में हम इसका रियल रूट फाइंड आउट नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो आपको ध्यान क्या देना है कि जब भी आपके पास कोई क्वेश्चन हो तो उसको सॉल्व करने के लिए आपको उसका डी फाइंड करना चाहिए और डी देख लेना है कि अगर डी ग्रेटर देन या इक्वल्स टू जीरो है तब तो इसको आपको सॉल्व करना है, लेकिन अगर डी का वैल्यू जीरो से लेस आता है तो इस केस में इसको सॉल्व नहीं करना है क्योंकि उसका सॉल्यूशन ही पॉसिबल नहीं होगा। ठीक है प्यारे बच्चों, अब ये जो quadratic equation है इसको सॉल्व करने के तीन तरीके हमारे पास हैं। तीनों तरीकों को मैं आपको एक एक करके यहाँ पे बताऊंगा। जो सबसे पहला तरीका है इसको हम लोग फैक्टराइजेशन मेथड के नाम से जानते हैं। फैक्टराइजेशन आपने प्रीवियस क्लासेस में पढ़ा भी होगा, उसमें एक मेथड का नाम आपने ज़रूर ये सुना होगा, middle term factorization. Middle term factorization यानी इसको हम मिडिल टर्म फैक्टराइजेशन मेथड से सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है प्यारे प्यारे बच्चों, तो आइए हम पहले एक एग्जाम्पल लेते हैं और उस क्वेश्चन को मिडिल टर्म फैक्टराइजेशन मेथड से सॉल्व करते हैं। तो मान लिया आपके पास एक क्वेश्चन है, यहाँ पर ये क्वेश्चन है six x square plus eleven x plus three equals to zero. ठीक है बच्चों, अब देखिए आपके सामने ये जो quadratic equation है इसे हमको फैक्टराइज करके सॉल्व करना है। तो फैक्टराइज करके सॉल्व करने का जो सबसे आसान मेथड है वो आपको मैं यहाँ सिखा रहा हूँ, कृपया आप इसे ध्यान दें। यहाँ पर फैक्टराइजेशन मेथड से इसको सॉल्व करने के लिए आप सबसे पहला काम ये करें कि इसका जो दोनों एक्सट्रीम नंबर है, ये एक्सट्रीम, आप इस दोनों को मल्टीप्लाई करें, कहीं रफ में कर लें, मन ही मन कर लें। अगर मन ही मन करेंगे प्यारे बच्चों तो ये सिक्स थ्री या एटीन एक्स स्क्वायर आएगा। ठीक है, ये आएगा एटीन एक्स स्क्वायर। चाहे तो आप कहीं इसको लिख भी सकते हैं रफ में, नहीं भी लिख सकते हैं। ठीक, अब दूसरा जो काम आपको ये करना है प्यारे बच्चों कि आपको अभी जो दोनों एक्सट्रीम नंबर को मल्टीप्लाई करने के बाद जो नंबर मिला है वो एटीन एक्स स्क्वायर है और बीच का जो टर्म है वो इलेवन एक्स है। यानी अगर केवल इंटीजर की बात करें पहले तो यहाँ पर ये समझिए, आपको ये सोचना है कि हम ऐसे कौन से दो नंबर लें जिनको अगर मल्टीप्लाई करें तो एटीन मिल जाए, लेकिन उसको प्लस या माइनस करें तो फिर हमें इलेवन प्राप्त हो जाए। ठीक है, तो इसके लिए क्या करिए, आप एटीन का प्राइम फैक्टर निकाल लें।
आप देखिए इसको यहाँ डिवाइड करिएगा तो ये आएगा नाइन, फिर आप थ्री से डिवाइड करेंगे तो आएगा थ्री। ठीक है बच्चों, अब यहाँ पे आप ध्यान से देखेंगे तो आपको जो फैक्टर मिला two into three six, six three जा एटीन। तो अब अगर हम इसको कुछ इस तरह से कर दें, three into three into two, तो ये थ्री थ्री जा मिलता है नाइन और ये है टू, तो नाइन प्लस टू ये मिल जाएगा इलेवन। ठीक है प्यारे बच्चों, यानी अगर नाइन एक्स और टू एक्स लिया जाए तो दोनों को मल्टीप्लाई करके एट्टीन आ जाएगा, और अगर हम नाइन और टू को प्लस करेंगे तो फिर इलेवन भी मिल जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से हमने ये फाइंड आउट कर लिया सबसे पहले कि हमें क्या करने से आ, इसका जो फैक्टर है वो हमको मिल सकता है। तो मैंने आपको बताया कि दोनों जो एक्सट्रीम नंबर थे, जैसे यहाँ सिक्स एक्स स्क्वायर और थ्री था, तो मैंने उस दोनों को मल्टीप्लाई किया। मल्टीप्लाई करने के बाद हमें प्राप्त हुआ एटीन एक्स स्क्वायर। फिर मैंने एटीन का प्राइम फैक्टर किया और प्राइम फैक्टर निकालने के बाद देखा कि three into three into two आ रहा है। तो फिर मैंने ये उसको पेयरिंग किया और पेयरिंग करके ये डिसीजन, डिसीजन किया कि अगर मैं नाइन और टू का ग्रुपिंग करूं तो नाइन प्लस टू एलेवन हो जाएगा और नाइन को टू से मल्टीप्लाई करूं तो फिर ये मुझे एटीन भी मिल जाएगा यहाँ पर। ठीक है, तो ये जो मेथड मैंने अभी आपको बताया, अब हमको अब हमको आ, उस चीज़ को यहाँ पे इस्तेमाल करना है। यानी इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं प्यारे बच्चों, ये हो गया सिक्स एक्स स्क्वायर प्लस, और ये जो एलेवन एक्स है हम इसको लिख सकते हैं nine x plus two x plus ये थ्री तो ऑलरेडी है इक्वल्स टू जीरो। ठीक है, अब आपको क्या करना है, दो दो का पेयरिंग करना है, ये दोनों को एक साथ लेना है, ये दोनों को एक साथ लेना है, और इन दोनों में हमें कॉमन फैक्टर्स ढूंढने हैं। ठीक है बच्चों, तो अब अगर आप इन दोनों की बात करें तो आप यहाँ देखेंगे सिक्स और नाइन दोनों थ्री से डिविजिबल है, तो आप इसमें थ्री को कॉमन ले लो। आप देखें यहाँ एक्स और एक्स भी दोनों में है, तो एक्स को भी कॉमन ले लो। तो थ्री से जब सिक्स को डिवाइड करते हैं तो यह मिलता है टू, और इस एक्स स्क्वायर से हमने एक्स को बाहर ले गया ले गए तो यहाँ बच गया एक्स। इसी तरह से थ्री से नाइन को डिवाइड करेंगे तो थ्री, और ये एक्स तो ऑलरेडी बाहर जा चुका है। इस अब यहाँ पर देखें बच गया ये दोनों, इस दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है। तो हमेशा याद रखें कि अगर दो ये नंबर्स दिए गए हैं और इन दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है तो यहाँ पे वन को आप कॉमन ले लें। तो अगर हम कॉम वन कॉमन लेते हैं तो जो ब्रैकेट है उसमें हमको मिल जाएगा टू एक्स प्लस थ्री। ठीक है बच्चों, अब देखिए अब इस दोनों ब्रैकेट में सेम चीज़ आ गया है, तो इस ब्रैकेट को हम लोग फिर से कॉमन ले सकते हैं। तो ये आएगा टू एक्स प्लस थ्री एक ब्रैकेट में, और यहाँ जो थ्री एक्स बचा ये वाला, और प्लस ये जो वन बचा ये वाला, इसको हम दूसरे ब्रैकेट में ले लेते हैं। तो इस तरह से हमारे पास दो ब्रैकेट मिल गए।
तो ये जो दोनों ब्रैकेट थे बच्चों, आ, ये दोनों ब्रैकेट हमें इस तरह से मिले टू एक्स प्लस थ्री और थ्री एक्स प्लस वन, ठीक है। तो अब हमें करना क्या है, अब हम आगे इसको बढ़ते हैं। अब हमें जो अभी दो ब्रैकेट यहाँ पे मिल चुके थे, तो फर्स्ट में हमें मिला है यहाँ पर टू एक्स प्लस थ्री और दूसरे ब्रैकेट में मिला है बच्चों three x plus one equals to zero. अब हम बारी बारी से इसको जीरो से इक्वेट करेंगे, तो two x plus three equals to zero, तो two x equals to plus three को राइट साइड आप ले जाएं तो माइनस थ्री, तो केवल एक्स निकालेंगे तो ये आएगा माइनस थ्री बाई टू, पहला आंसर आ गया, ठीक है बच्चों। अब अब सेकंड ब्रैकेट को लो, तो यहाँ three x plus one equals to zero, तो ये थ्री एक्स इक्वल्स टू मिला माइनस वन, तो एक्स इक्वल्स टू मिलेगा माइनस वन बाई थ्री, ठीक है। तो इस तरह से हमने ये दूसरा आंसर भी फाइंड आउट कर लिया, ठीक है बच्चों। तो ये जो पहला मेथड था ये था मिडिल टर्म फैक्टराइजेशन मेथड। अब जो इसका दूसरा मेथड है, दूसरा मेथड को हम लोग कहते हैं बच्चों completing square method. Completing square method. तो कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड से हम quadratic equation को कैसे सॉल्व करेंगे, अब मैं इसी क्वेश्चन को कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड से आपको बताता हूँ। चलिए एक बार फिर से हम क्वेश्चन को ले लेते हैं। क्वेश्चन है हमारे सामने six x square plus eleven x plus three equals to zero. प्यारे बच्चों, इस मेथड को अडॉप्ट करने के लिए कुछ बातें आ, को जानना ज़रूरी है। आप यहाँ ध्यान से मेरी बातों को सुनें। देखिए, जब भी आपको कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड से क्वेश्चन को सॉल्व करना हो, सबसे पहला काम ये करना है कि एक्स स्क्वायर का जो कॉफिशिएंट है, जैसे यहाँ पे सिक्स इसका कॉफिशिएंट है, तो हमेशा आप इनमें सारे टर्म को एक्स स्क्वायर के कॉफिशिएंट से डिवाइड कर दो, ठीक है बच्चों। जैसे आप यहाँ देख रहे हैं कि एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट क्या है, सिक्स है, तो हम क्या करेंगे, इसमें सारे टर्म को सिक्स से डिवाइड कर देंगे, सारे टर्म को सिक्स से डिवाइड कर देंगे, ठीक है बच्चों। तो जब सारे टर्म को सिक्स से डिवाइड किया तो ये सिक्स और ये सिक्स कैंसिल, अब यहाँ बच गया है एक्स स्क्वायर, ठीक है बच्चों। और ये जो सेकेंड टर्म है ये बच गया इलेवन बाई सिक्स एक्स। और उसके बाद आप क्या करें, ये जो थर्ड टर्म है आप इसको राइट साइन के इधर ले जाएं, तो ये इधर जाके हो जाएगा माइनस थ्री बाई सिक्स। फिर से सुन लें, एक्स स्क्वायर का जो कॉफिशिएंट है उससे हमको सारे टर्म को डिवाइड कर देना है। जैसे यहाँ एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट सिक्स था तो मैंने सारे को सिक्स से डिवाइड कर दिया, तो सिक्स सिक्स कैंसिल्ड हो गया, यानी ये एक्स स्क्वायर केवल बच गया। Second term eleven by six x हो गया, और थर्ड टर्म जो थ्री बाई सिक्स था मैं उसको राइट साइड के उधर ले गया, तो उधर जाके ये माइनस थ्री बाई सिक्स हो गया, क्योंकि यहाँ प्लस का साइन था, ठीक है बच्चों।
अब जो अगला स्टेप है उसको बड़ी ध्यान से आप सुनिए, क्योंकि अगला स्टेप पर सारा जो है वो डिपेंड करता है। अभी अब ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर आपका जो सेकेंड स्टेप में जो नंबर यहाँ पे है कांस्टेंट, ये एलेवन बाई सिक्स है। ठीक है बच्चों, अब आप अगले स्टेप में क्या करें कि आपका जो सेकेंड टर्म है, ठीक है, अभी जो हमारा सेकेंड टर्म था बच्चों, तो ये हमने अभी निकाला था यहाँ पर x square plus eleven by six x और इधर माइनस थ्री बाई ये सिक्स था। तो अब जो सेकेंड टर्म है, आप क्या करें, सेकेंड टर्म को वन बाई टू से आप मल्टीप्लाई कर दें। ठीक है, तो जब आप इसको टू से मल्टीप्लाई करते हैं वन बाई टू से, तो आपको मिलेगा एलेवन बाई ट्वेल्व। ठीक है, अब इस एलेवन बाई ट्वेल्व का स्क्वायर करके इस नंबर को आप इधर भी ऐड करें और इधर भी ऐड करें। ठीक है, फिर से सुन लें, आपका जो सेकेंड टर्म बचा हुआ है, जैसे इसमें एलेवन बाई सिक्स है, इसको हमेशा कोई भी नंबर हो, कोई भी क्वेश्चन हो, उसको वन बाई टू से मल्टीप्लाई करें। मल्टीप्लाई करने के बाद जो नंबर आया उसका स्क्वायर करके आप दोनों साइड में L H S R H S में दोनों में इसको ऐड कर देना है। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पे हम अब इस काम को यहाँ करेंगे, यानी हमने जब इसको मल्टीप्लाई किया एलेवन बाई सिक्स को वन बाई टू से, तो हमें मिला एलेवन बाई ट्वेल्व। अब हम क्या करेंगे, एलेवन बाई ट्वेल्व का स्क्वायर करेंगे और उस स्क्वायर को हम एल एच एस और आर एच एस दोनों साइड में इसको प्लस कर देंगे। ठीक है बच्चों, तो ऐसा करने पर देखिए क्या मिलेगा आपको, ये मिला x square plus eleven by six x plus eleven by twelve का होल स्क्वायर, अभी जस्ट मैंने बताया। और ये काम मैं इधर भी करूँगा, इसको मैं इधर भी ऐड करूँगा, तो एलेवन बाई ट्वेल्व का होल स्क्वायर इधर भी मैंने प्लस कर दिया और इधर भी प्लस कर दिया। ठीक है बच्चों, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब जब हम एलेवन बाई ट्वेल्व के स्क्वायर को दोनों साइड प्लस करेंगे तो हमारा जो इधर एल एच एस का पार्ट है बच्चों, अब ध्यान दें यहाँ पर, यहीं पर जो है वो बहुत बारीकी से समझने का चीज़ है। यहाँ पे जो हमको मिला a square plus eleven by six x और प्लस एलेवन बाई ट्वेल्व का होल स्क्वायर, और इधर मिला है minus three by six plus eleven by twelve का होल स्क्वायर। प्यारे बच्चों, ये जो पूरा टर्म है, ये जो पूरा टर्म है, इसको हम लिख सकते हैं x plus eleven by twelve का होल स्क्वायर, क्योंकि जब आप इसको a plus b whole square के फार्मूला पे ब्रेक करोगे तो आपको फिर से यही टर्म मिल जाएगा। ठीक है बच्चों, और इधर आप देखें मिलेगा आपको minus three by two plus, आप जब एलेवन का स्क्वायर करेंगे तो वन ट्वेंटी वन और ट्वेल्व का स्क्वायर करेंगे तो मिल जाएगा वन फोर्टी फोर। ठीक है बच्चों, ध्यान से फिर से एक बार देख लें, x plus eleven by twelve का whole square equals to minus three by two plus one twenty one by one forty four. अब हम आगे बढ़ते हैं, अब इसको हम थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे। जब इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे बच्चों, तो यहाँ पर हमें मिलेगा x plus eleven by twelve whole square equals to. अब वहाँ पर जब हम लोग minus three by six plus one twenty one by one forty four था, उसका एलसीएम लेंगे प्यारे बच्चों, तो ये एलसीएम आएगा वन फोर्टी फोर। सिक्स से जब मैं इसे डिवाइड करूँगा ट्वेंटी फोर आएगा, ट्वेंटी फोर को मैं माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करूँगा तो ये माइनस सेवेंटी टू आ जाएगा। और सेकेंड वाला नंबर जो one twenty one by one forty four था, तो वन फोर्टी फोर से वन फोर्टी फोर को डिवाइड करूँगा तो वन ही आएगा, इसलिए ऊपर में वन ट्वेंटी वन ही रह जाएगा। ठीक है बच्चों, यानी आगे हमें मिलेगा इस तरह से x plus eleven by twelve whole square equals to, अब वन ट्वेंटी वन में से मैं माइनस सेवेंटी टू कर दूँ तो ये बच जाता है फोर्टी नाइन और नीचे बच गया वन फोर्टी फोर। ठीक है बच्चों, अब यह ध्यान दें, जब मैं यहाँ से स्क्वायर हटाऊंगा तो ऑब्वियसली इसके ऊपर में रूट आ जाएगा। ठीक है ना, तो जो नेक्स्ट स्टेप होगा वो कुछ इस तरह से होगा, x plus eleven by twelve equals to under root forty nine by one forty four. ठीक है बच्चों, तो हमें मिलेगा x plus eleven by twelve equals to, अब मैं जब इसका स्क्वायर रूट निकालूंगा तो ये मिलेगा प्लस माइनस फोर्टी नाइन का स्क्वायर रूट सेवन होता है और वन फोर्टी फोर का स्क्वायर रूट ट्वेल्व होगा बच्चों। यानी हमारे पास अभी जो आया है वह है x plus eleven by twelve equals to plus minus seven by twelve. एक चीज़ आप ध्यान दीजिए, यहाँ कभी भी आप स्क्वायर रूट निकालें तो प्लस और माइनस का साइन दोनों दें, क्योंकि अगर हम जब स्क्वायर करते हैं तो नंबर चाहे प्लस में रहे या माइनस में, उसका वैल्यू हमेशा पॉजिटिव आता है। ठीक है, इस बात को यहाँ पे इस तरह से आप समझें। अगर मैं कहूँ कि माइनस, मैं माइनस थ्री का स्क्वायर करूँ तो भी नाइन आएगा, या मैं प्लस थ्री का स्क्वायर करूँ तो भी नाइन आएगा। ठीक है, इसलिए जब मैं स्क्वायर रूट नाइन निकालूंगा तो इसे मैं हमेशा प्लस माइनस थ्री लिखूंगा। ठीक है बच्चों, ये बात उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गई होगी। अब हमें जो अभी वैल्यू मिला था वो था x plus eleven by twelve equals to plus minus seven by twelve. ठीक है बच्चों, अब हम बारी बारी से क्या करेंगे कि एक बार लेंगे x plus eleven by twelve equals to plus seven by twelve. ठीक है, तो देयरफॉर जब हमें x चाहिए, हम एलेवन बाई ट्वेल्व को उधर ले जाएंगे इक्वल साइन के, तो ये माइनस एलेवन बाई ट्वेल्व हो जाएगा। और जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर प्यारे बच्चों मिलेगा x equals to twelve seven minus eleven, यानी x equal to मिलेगा माइनस फोर बाई ट्वेल्व, और हम इसे काट देंगे तो ये आएगा माइनस वन बाई थ्री। ये एक आंसर आ गया। ठीक है बच्चों, अब हम दूसरी आगे बढ़ेंगे तो दूसरा जो आंसर होगा वो हम लोग इस तरह से फिर से निकालेंगे, यानी x plus Eleven by twelve equals to, इस बार प्यारे बच्चों हम लेंगे माइनस सेवन बाई ट्वेल्व, तो x equals to मिलेगा minus seven by twelve minus eleven by twelve, और जब हम इसका एलसीएम लेंगे तो ये मिलेगा माइनस सेवन माइनस एलेवन, यानी प्यारे बच्चों x equals to मिलेगा minus eighteen by twelve. Six से आप काट दें इसको, सिक्स थ्री जा सिक्स टू जा, तो x का जो सेकंड वैल्यू निकलेगा वो होगा माइनस थ्री बाई टू। ठीक है, तो इस तरह से कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, चलिए अब मैं चलता हूँ इसके थर्ड मेथड। इस थर्ड मेथड को हम लोग फार्मूला मेथड का नाम देंगे, फार्मूला मेथड। ठीक है बच्चों, तो फार्मूला मेथड में बनाने के लिए सबसे पहला जो काम करना है वो हमको निकालना है डी। तो डी निकालने के लिए फार्मूला मैंने बताया है b square minus four A C. जब हम डी फाइंड कर लेते हैं तो पहला जो इसका रूट निकलेगा अल्फ़ा कहेंगे, इसका फार्मूला होगा minus b plus root under d by two a. और जो सेकेंड फार्मूला होगा बीटा, तो माइनस बी केवल प्लस के जगह माइनस कर देंगे तो minus root under d by two a. इन दोनों फार्मूला का इस्तेमाल करके हम फार्मूला से भी इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। चलिए आइए हम अब इसको फार्मूला मेथड से सॉल्व करते हैं। फिर से मैं उस क्वेश्चन को एक बार ले लूँ। क्वेश्चन है six x square plus eleven x plus three equals to zero. तो प्यारे बच्चों हम सबसे पहले यहाँ डी फाइंड करते हैं। तो डी फाइंड करेंगे तो मिलेगा b square minus four a c. आप यहाँ ध्यान दें बी के जगह पे एलेवन है तो ये एलेवन का स्क्वायर होगा, फोर ए के जगह पर यहाँ सिक्स है तो सिक्स हो जाएगा, और सी के जगह यहाँ थ्री है तो थ्री हो जाएगा। एलेवन का स्क्वायर करेंगे वन ट्वेंटी वन और इस तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, थ्री जा सेवेंटी टू और ये आएगा फोर्टी नाइन। तो forty nine is greater than zero. ठीक है बच्चों, तो फोर्टी नाइन चूँकि जीरो से बड़ा है इसलिए जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो इसका जो रूट्स होगा वो रियल होगा और दो डिफरेंट आंसर्स हमको मिलेंगे। चलिए अब डी जब निकाल चुके हैं, डी का वैल्यू ध्यान रखेंगे बच्चों, मैंने फोर्टी नाइन निकाला है। अब हम इसका दोनों रूट फाइंड करते हैं। तो जब हमें निकालना है, क्वेश्चन ये है प्यारे बच्चों, स्क्रीन पर आप देख लें, six x square plus eleven x plus three equals to zero. तो जब हम यहाँ पे निकालेंगे अल्फ़ा तो फार्मूला लगाएंगे minus b plus root under d by two a. आप यहाँ ध्यान दें, बी के जगह पर एलेवन है, एलेवन बैठा दिया हमने। डी निकाला था हमने फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन बैठा दिया। टू ए, ए की जगह यहाँ देखें सिक्स है, सिक्स बैठा दिया। तो प्यारे बच्चों ये मिलेगा minus eleven plus forty nine का जब आप स्क्वायर रूट करेंगे सेवन आएगा, नीचे आ गया ट्वेल्व, माइनस एलेवन में सेवन घटाएंगे माइनस फोर, नीचे आ गया ट्वेल्व, फोर से काट दिया आप इसको, तो इस तरह से आपको पहला answer minus one by three मिल जाता है। ठीक है बच्चों, अब दूसरा आंसर हम लोग निकालते हैं। तो फिर से मैं क्वेश्चन एक बार लिख दूं ताकि आपको समझने में परेशानी ना हो। अब हम निकालेंगे बीटा। तो बीटा में प्यारे बच्चों फार्मूला माइनस बी, अब यहाँ प्लस के जगह माइनस आ गया, under root D by two A. तो यहाँ पे बी के जगह एलेवन आ गया, डी हमने फोर्टी नाइन निकाला हुआ था और नीचे टू इंटू सिक्स आ गया। ठीक है बच्चों, अब ये यहाँ पे आप देखें ये मिलेगा माइनस एलेवन और फोर्टी नाइन का स्क्वायर रूट निकालेंगे तो सेवन, नीचे आ गया ट्वेल्व, दोनों को ऐड कर दिया, आ गया minus eighteen by twelve, six से काट दें, सिक्स थ्री एटीन, सिक्स टू जा ट्वेल्व, तो फाइनली आंसर आ गया माइनस थ्री बाई टू। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से फार्मूला का यूज़ करके भी हम quadratic equation को सॉल्व कर सकते हैं। तो मैंने इस वीडियो में आपको quadratic equation का तीनों मेथड, quadratic equation कहते किसको हैं और quadratic equation को किस किस मेथड से सॉल्व किया जा सकता है, इस पर मैंने प्रकाश डालने की कोशिश की है। एक क्वेश्चन को मैंने आपके सामने अभी करके तीनों मेथड से दिखाया है। और देखिए प्यारे बच्चों, आप कोई भी क्वेश्चन या कोई भी मेथड को जब आप समझ लेते हैं तो जब तक आप खुद से उसको प्रैक्टिस ना करें तब तक वो ठीक से आपके दिमाग में सेट नहीं होता है। अभी मैंने जो आपको समझाया, आप उन सारे मेथड को समझ लें, बुक्स खोलें, बुक में जो क्वेश्चन है उस क्वेश्चन को फिर से प्रैक्टिस करें बनाने का, नहीं समझ में आता है तो वीडियो को आप फिर से रिवाइंड करके देख लें बार बार, तो जो बातें इसमें समझाई गई है वो आपको ज़रूर समझ में आएगा, ऐसा मैं उम्मीद करता हूँ। अगर फिर भी किसी को समझ में नहीं आता है तो आप अपना जो प्रॉब्लम है आप कमेंट बॉक्स में डालें, मैं ज़रूर उसका जवाब आपको दूंगा। और हो सकता है कि फिर मैं कोई नया वीडियो लेकर आऊँ, उसमें और भी ढेर सारे क्वेश्चंस को मैं इस तरह से आपको सॉल्व करके भी दिखाऊं। तो ये डिपेंड करता है कि आप मुझे किस तरह से कमेंट करते हैं, किस तरह से अपना रिस्पॉन्स देते हैं। तो प्यारे बच्चों, आज का वीडियो मैं यहीं समाप्त करूंगा और एक बार आपसे फिर से रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं, मेरे चैनल का नाम है Rajendra Kamat sir class. तो प्लीज़ आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं हर एक दिन अलग-अलग सब्जेक्ट्स पे, अलग-अलग टॉपिक्स पे वीडियो लेकर आ रहा हूँ आपकी मदद करने के लिए। तो ये आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। जो बेल आइकॉन है उसे भी ज़रूर दबा दें, ताकि जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ तो तुरंत उसका नोटिफिकेशन आपके पास चला जाए और इस तरह से आप और हम मिलकर ज्ञान को स्प्रेड करते रहें। तो इसी उम्मीद के साथ कि जल्द ही मैं आपसे फिर से रूबरू हूँगा एक नए टॉपिक के साथ, एक नए वीडियो के साथ। आप मुझे इजाज़त दें। तो आज के लिए इतना ही। धन्यवाद बच्चों।